वेलकम टू रोकिंग गुरू पिष्ले टांपे हमने पॉलीमर में पॉलीमर के एक्जामपल सब पढ़ा था आज हम उसके आगे टॉपिक कवर करेंगे एक्जामपल पॉलीमर प्लस वल्कनाइजिशन ओप्लबर और हमारा पॉलीमर खतम हो जाएला याद रखना है पिशली मा पॉलब नोग आजो प्रेंट बोलते हैं अब आगे में टॉपिक कवर करते हैं थड्यमपल पॉली टेट्रफलोरो अधीन जिसको टैफलोन भी बोलते हैं आपको यादना है पॉली टेट्रा फ्लोरो और एथीन तो टेट्रा फ्लोरो यानि चार फ्लोरिन जुदे होगे तेफलोन यानि CF2 single bond CF2 अब भी कुछ नहीं करना था जो आपके bond है double bond को आपको single कर देना है और कुछ नहीं करना है जा ध्यान से देखिए टेफलोन जो है यह भी एक additional polymer है additional polymer है और homo polymer है और homo polymer भी है हमारा टेफलोन के अगर हम यूज की बात करें तो टेफलोन के क्या क्या यूज है सबसे पहला यूज रजिश्ट करता है करोजी वेजेंट्स के अटेक्स को दूसरा यूज है making oil seals and gaskets इनमें यूज होता है और थर्ड लाश्टी यूज है इसका नौन इस्टिक जो आपकी यूटेंसिल्स होते हैं उनकी कोटिंग में है अगला है हमारा polyacryl and nitrile पहले ही बता चुका था acrylo means दो carbon compound जिनके पीच में double bond है और nitrile यहने cn group आगे बढ़ते हैं acryl and nitrile CH2 double bond CH2CN परोक्साइड और केटिस्ट की प्रिशेंस में फिर से सिफ डावर्बांट चेंज होगा और single bond बनके polyacryl and nitrile बनेगा आपने acryl and nitrile duna N में भी पढ़ा है यूज की अगर हम बात करते हैं तो substance for wool for making commercial fibers याने वूल को यह substitute करता है और उसकी लिए लिए partial fibers की तरह यूज होता है अगला है हमारा PVC बताया था PVC समझाओ पॉली विनाइल क्लोराइड याने CH2 double bond CH2 group chloride याने chloride group वहां पर चुड़ा हुआ है तो CH2 double bond CH3 परोक्साइड की प्रिसेंस में बनेगा PVC फिर से double bond shift हो जाएंगे चेंज हो जाएंगे और CH2 single bond CH और उपर CL लग जाए लग यह आपका PVC polyvinyl chloride अगर हम यूज की बात करते हैं तो यूज आता है manufacture of raincoat handbags water pipes अगला है हमारा नाइलोन 6 नाइलोन 6 के प्रिप्रेशन में हम लोग यूज करते हैं इसमें temperature यूज होता है 533-543 Kelvin साथ में हम लोग यूज करते हैं वाटर के molecule को चिक है यहां पर क्या होगा कुछ नहीं है बहुत इसी है सिर्फ carbon और नाइड्रोजम के बीच का आपको bond break कर देना है जैसी आपने carbon और नाइड्रोजम के बीच का bond break किया तो यह जो एक रिंग है यह extend हो जाएगी और यह chain की form में बन जाएगी और आपका एक निया पॉलिमर बन जाए जो के होगा नाइलोन 6 अगर हम यूज की बात करते हैं तो नाइलोन 6 का यूज होता है अगर हम इसकी बात करते हैं तुझा ध्यान से देखिए यह हमारा एक हुमुपॉलिवर है हुमुपॉलिवर है और साथ में यह एक पॉलिमाइड भी है यह एक पॉलिमाइड भी है अगले हमारा नाइलोन 6-6 अगर मैं नाइलोन 6-6 के बारे में बात करता हूं नाइलोन 6-6 तो नाइलोन 6-6 के लिए आपको याद रखना है दो मोनोमर्स होते हैं नाम कैसे याद रखेंगे सबसे पहला है एक्जामिथाइलिन डायामेड है यह एक्जामिथाइलिन याने सिर्फ पूर आना है और कुछ नहीं करना है और यहां पर प्रिप्रेशन की बात करते हैं इससे तो जहाँ देखिए पहली बात दो डिफ्रेंट को पॉलिवर है दूसरा यह एक कंडेंसेशन पॉलिवर कैसे होगा ध्यान से देखिए एनस्टू में जो दो हाइड्रोजन है उसका एनस्टू का एक हाइड्रोजन और सी ओएच का एक ओएच ग्रूप साथ में मिले और रिमूव किया वाटर रिमूव कर दिया तो बचा क् एक एन एंसे कॉंजूर आवा इस नेश्टू का भी घ्रोजन रिमूव होगा एन एच और सी एच टू का वोल शीक्स और फिर से एन एच इस डूबल बाड ओ शी एच टू का पूर और यहां पे सी डूबल बाड ओ और यह आपका बन गया है नाइलान शीक्स और अगर नाइलान शीक्स की बात की जाए तो सबसे पहले यह एक कंडेंसेशन पॉल्यूर है को पॉलिमर है एंड पॉली अमाइड है कॉली अमाइड है क्योंकि एनेच ग्रूब आपको यह पर प्रसेंट दीख रहा है यह अमाइड है अगर हम दो बात के रहें यूज की तो नाइलो शीक्स का यूज कहां पर होता है शीक्स की मेटिंग में यूज होता है ब्रिष्टेल्स और ब्रशेस में यूज होता है एंड टेक्स्टाइल इंटरस्ट्रीज में यूज होता है